बाजार में मिलने वाली सहजन की सब्जी तो सभी ने खाई होगी। महाराष्ट्र में तो इसके फूलों की सब्जी को बेहद पसंद किया जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि इसके फल या फूल से भी ज़्यादा गुण इसके पत्तों में छिपे हैं, जो आपकी किडनी को हमेशा के लिए हेल्दी बनाए रखने में मदद करते हैं। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें, ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस को आप सबसे पहले देखते रहें। सहजन, जिसे ड्रम स्टिक या moringa के नाम से भी जाना जाता है, इसमें कई सारे गुण पाए जाते हैं, जिसमें potassium, folate, calcium, magnesium, manganese, phosphorus, iron, vitamin A, vitamin D और विटामिन सी के साथ साथ एंटीऑक्सीडेंट और फॉलिक और फेनोलिक जैसे एस्कॉर्बिक एसिड भी शामिल हैं, जो आपकी किडनी को हेल्दी बनाए रखने में मदद करते हैं। moringa की पत्तियों के चूर्ण का सेवन करने से डायबिटीज़ की समस्या नहीं होती, क्योंकि ये हमारी बॉडी में शुगर लेवल को मेंटेन रखते हैं और इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट आपकी बॉडी में इंसुलिन को एक्टिव करते हैं, जिससे आपको बाहर से इंसुलिन लेने की आवश्यकता नहीं पड़ती। इससे आपकी किडनी के स्वास्थ्य पर भी अच्छा असर पड़ता है, क्योंकि डायबिटीज़ किडनी से रिलेटेड रोगों का एक प्रमुख कारण है। moringa kidney failure के दूसरे बड़े कारण यानी कि ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करता है। moringa में पोटेशियम अधिक मात्रा में होता है, जिससे ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है और इससे आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या भी नहीं होती है। जिन्हें किडनी स्टोन यानी कि पथरी की समस्या है, वह भी सहजन का सेवन कर सकते हैं। इसमें पथरी टूटकर यूरिन के द्वारा बाहर निकल जाती है। कई बार खून की कमी होने से किडनी के सिकुड़ने की समस्या भी आ जाती है। इससे बचने के लिए आप सहजन का प्रयोग कर सकते हैं। 100 ग्राम सहजन की पत्तियों के चूर्ण में 28 ग्राम आयरन होता है। साथ ही विटामिन ए भी होता है, जिससे आपकी बॉडी में खून की कमी नहीं होती है। आपकी किडनी को डिटॉक्सिफाई करने में भी सहजन काफी कारगर है। इसके अलावा भी इसमें कई अन्य गुण मौजूद हैं, जैसे कि इसमें आइसोथियोसाइनेट होता है, जो ओबेसिटी की समस्या को कम करता है, और इसमें प्रोटीन भी होता है, जिससे यूरिन में झाग आने की समस्या खत्म हो जाती है। सहजन का सेवन इसकी पत्तियों का चूर्ण बनाकर या अर्क बनाकर किया जा सकता है। साथ ही इसके फल और फूलों को सब्जी की तरह भी प्रयोग किया जा सकता है। लेकिन ध्यान रहे, इसमें पोटेशियम की बहुत अधिक मात्रा होती है, जो क्रॉनिक किडनी पेशेंट के लिए खतरनाक साबित हो सकती है। इसलिए इसका सेवन बिना डॉक्टर की सलाह के बिल्कुल ना करें। karma ayurveda में ऐसी ही कई जड़ी बूटियां मौजूद हैं, जिनके द्वारा किडनी मरीजों का उपचार किया जाता है। साथ ही आयुर्वेदिक उपचार के कारण इससे आपके शरीर पर किसी भी तरह का कोई दुष्प्रभाव नहीं पड़ता। हम आपके स्वास्थ्य को पूरी तरह से चेक करके आपको एक सही इलाज और उपचार प्रदान करते हैं। अगर आपको भी किडनी से रिलेटेड कोई भी समस्या है तो आप हमसे अपने सवाल कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। साथ ही स्क्रीन पर आ रहे नंबर पर भी आप कॉल करके किडनी स्पेशलिस्ट डॉक्टर से बात कर सकते हैं। अगर आपको ये video इन्फॉर्मेटिव लगी तो इसे शेयर और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।
karma ayurveda से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम आपसे मिलेंगे एक नए video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।